Hello friends, welcome to exam help study channel. और आज हम टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए marketing, यानी कि marketing किसे कहते हैं हम ये समझने वाले हैं। क्योंकि marketing जो है वो इलेवेंथ और 12th की बात की जाए तो एज अ टॉपिक पढ़ते हैं आप लोग, बट आप आगे बड़ी क्लासेस में जाते हैं, bcom वगैरह करते हैं, BBA करते हैं, तो वो पूरा एक आपके लिए एक पूरा सब्जेक्ट बनकर आता है सामने। फिर जब आप और आगे की पढ़ाई करते हैं, आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, तो आपको ये एज अ पूरा इसमें स्पेशलाइजेशन करना होता है। तो marketing बहुत ही अच्छा टॉपिक है और आज के टाइम में देखा जाए तो मॉडर्न एरा में देखा जाए तो काफ़ी हिट है। तो इसको डिस्कस करते हैं हम कि marketing क्या होता है। देखिए, वैसे तो marketing की ढेर सारी definition है और ढेर सारी इसकी अप्रोच हैं, इसकी ट्रेडिशनल जो डेफिनेशंस बहुत सारी हैं, इसके ट्रेडिशनल मीनिंग बहुत सारे हैं, क्योंकि काफ़ी समय से चला चलता चला आ रहा है marketing. और इसकी जो अभी के definition है वो भी ढेर सारी हैं। अलग अलग लोग अलग अलग देशों में, अलग अलग जगहों पे, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में इसकी अलग अलग डेफिनेशंस जो हैं वो निकलती हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पर आपके लिए कवर करेंगे आ, सारी डेफिनेशंस का मिक्सचर, यानी कि मैं आपको आज समझाने वाला हूँ कि सारी डेफिनेशंस को अगर मिला दिया जाए, उन्होंने कुछ मीनिंग निकाले जाएं जिससे सिंपल वे में आप समझ सकें marketing क्या होता है। तो आज हम इसी को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि marketing ट्रेडिशनल वे में क्या है marketing, यानी कि पहले के टाइम से अगर देखा जाए तो जो definition चलती चली आ रही है marketing की, तो वो क्या कहती है? marketing definition कहती है marketing has been referred to as the performance of business activities that direct the flow of goods and services from producer to consumer. यानी कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिसके ज़रिए गुड्स और सर्विसेज, वस्तुएं और सेवाएं प्रोड्यूसर से होकर कहाँ तक जाती हैं, कस्टमर तक जाती हैं। यानी कि गुड्स और वस्तुओं और सेवाओं का प्रोड्यूसर से लेकर कस्टमर तक जाना, ठीक है, उसके बीच में सारी वो एक्टिविटीज़ करना जिसके ज़रिए वो गुड्स एंड सर्विसेज फ्लो करते हैं और कस्टमर तक जाते हैं, तो उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, marketing बोलते हैं। यानी कि marketing में सारी वो चीज़ें आ गई, जैसे कि प्लानिंग करना कि हमने कौन सा गुड्स और सर्विसेज बनानी है, हमारा बिजनेस क्या होना चाहिए, एजेंडा क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए, हमें कहाँ से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करना है, ठीक है, तो प्रॉफिट कितना किस लेवल तक अर्न करना है, हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी कितनी होगी, हमें कौन से ग्राहक को फोकस करना है, कौन से ग्राहक को, ये सारे तरीके जो हैं जिस पे हम डिसीज़न करते हैं, लेते हैं डिसीज़न, और सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाती हैं उन्हीं के बेस पर, प्लानिंग के बेस पर। तो ये ही marketing है। कि marketing की जो definition है on the basis of activities, यानी कि एक्टिविटीज़, गतिविधियों के आधार पर, क्रियाओं के आधार पर अगर हम देखें कि marketing की definition क्या है तो वो देखते हैं। तो कहता है it includes product designing, merchandising, packaging, warehousing, transportation, branding, selling, advertising and pricing. ये सारी एक्टिविटीज़ मिलकर क्या बनाती हैं, marketing बनाती हैं। यानी कि अगर ये सारी एक्टिविटीज़ मैं इंक्लूड कर दूं तो ये क्या बन जाएगी, marketing बन जाएगी। ठीक है, सिंपल वे में marketing को समझे तो marketing, देखिए आपने कभी देखा होगा, एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, आपने कभी देखा होगा कि बहुत सारी शॉप्स ऐसी होती हैं या बहुत सारे रेस्टोरेंट्स का एग्जांपल ले लेते हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा पैसा लगाया होता है कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए, वो सारी चीज़ें की होती हैं, बट आ, कुछ छोटे रेस्टोरेंट उनको मात दे देते हैं। यानी कि वो छोटे से रेस्टोरेंट, मैंने तो कई सारे ऐसी शॉप्स भी देखी हैं, फॉर एग्जांपल कचौड़ी की शॉप हो गई, आ, कुछ ऐसी शॉप हो गई जो कि एक पर्टिकुलर चीज़ पर फोकस कर रही हैं और वो इतनी अच्छी उनकी बिक्री है, इतने अच्छा उनका प्रॉफिट है कि बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स भी फेल हैं वहाँ पर, और वहाँ पर लाइन लग जाती है लोगों की। और वहीं अगर देखा जाए तो बड़े रेस्टोरेंट्स जो हैं, जो कि पैसा लगाते हैं, बड़े आउटलेट्स हैं, फूड आउटलेट्स, तो वहाँ पर इतना ज़्यादा वो अर्न नहीं कर पाते प्रॉफिट। ठीक है, तो it's just because marketing, marketing जो है वो बिज़नेस की जान है। यानी कि अगर बिज़नेस में से हम marketing निकाल दें तो बिज़नेस जो है हार्डली ही कोई बिज़नेस जो है वो प्रॉफिट अर्न कर, कर पाएगा। ठीक है, तो marketing बहुत अहम है और बहुत इम्पोर्टेंस रखता है किसी भी बिज़नेस के अंदर। तो वो सारी एक्टिविटीज़ जो कि किससे जुड़ी हुई हैं, प्लानिंग से, डिज़ाइनिंग से, प्रोडक्ट के डिज़ाइनिंग की, मर्चेंडाइजिंग की, पैकेजिंग, वेयर हाउसिंग, यानी कि पूरा प्रोडक्ट जो बनने से पहले से लेकर और प्रोडक्ट बनने के बाद से पूरा जो प्रोसेस होता है कि कस्टमर तक प्रोडक्ट और सर्विसेज पहुंचे, और marketing वहीं ख़त्म नहीं होता, marketing उसके बाद भी चलता है। आपने प्रोडक्ट सेल कर दिया, उसके बाद भी marketing चलती है फॉलो अप प्रोसेस के द्वारा। ठीक है, तो ये पूरा जो प्रोसेस होता है ये इसी को marketing बोलते हैं। यानी कि एक सिंपल वे में कहा जाए, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करना जिससे कि आप अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकें। अब ये तो definition जो है आमतौर पर चलती है बिजनेस की, बिजनेस के एरिया में, बट एक्चुअली ऐसा होना नहीं चाहिए। बहुत सारे देशों में ये definition जो है फॉलो ही नहीं की जाती है। बहुत सारे देशों में कस्टमर की सेटिस्फेक्शन को, कस्टमर की नीड को पूरा करने को ही अच्छी marketing कहा जाता है। यानी कि जब कस्टमर सेटिस्फाई हो गया तो जाहिर सी बात है आपको प्रॉफिट तो अर्न होगा ही होगा, आप छा जाओ। क्योंकि देखिए आमतौर पर देखा जाता है कि बहुत सारे बिजनेसेस ऐसा करते हैं, वो प्रॉफिट पर उनका एक, एक ही दिमाग में होता है कि हमें प्रॉफिट अर्न करना है, प्रॉफिट अर्न करना है, और वो अपनी एक तरह से कहा जाए तो अपनी जितनी भी पर्सनैलिटी है वो खो बैठते हैं। यानी कि कस्टमर की आंखों में जो उनकी इमेज है वो बहुत डाउन हो जाती है, क्योंकि वो सिर्फ फोकस कर रहे हैं किस चीज़ पर, अपने प्रॉफिट अर्न करने पर कि हमें प्रॉफिट अर्न करना है, प्रॉफिट अर्न करना है। वो कस्टमर की नीड को भूल जाते हैं, कस्टमर की सेटिस्फेक्शन को भूल जाते हैं। बट बहुत सारे कंट्रीज़ में ऐसा देखा गया है कि ऐसे ब्रांड्स हैं और जैसे कि अमेज़ोन आप ले लीजिए, अमेज़ोन एक ऐसा ब्रांड है जो कि अपने बिजनेस से ज़्यादा अपने कस्टमर का ख्याल रखता है, और वही एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है एक बहुत सीखने वाली बात है कि इस तरह की, की marketing करना कि उसने ऐसा किया कि कस्टमर को पकड़ के चले हैं वो, यानी कि कभी भी कस्टमर को निराश नहीं होने देते। जैसे ही प्रोडक्ट जो है आपके घर पर आता है और आप कुछ भी खामियां देखकर उसमें रिटर्न कर देते हैं, तो अमेज़न कभी भी कोई भी ऐसी बात नहीं करता उसमें जिससे कि कस्टमर का दिल दुखे, वो तुरंत ही उस प्रोडक्ट को जो है वो रिसीव कर लेता है, ठीक है। तो यही उसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। आप देखेंगे दूसरी अगर कंपनीज़ जो कि आपके घर तक प्रोडक्ट जो है वो पहुंचा रही है, आप देखा देखा जाए उसमें तो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, बट बहुत सारी ऐसी कंपनीज़ हैं जो कि ऐसा नहीं करती हैं कस्टमर की, वो अपना पहले फ़ायदा देखती हैं कि हमें नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो कस्टमर का ख्याल नहीं रखती हैं और वही नतीजा है कि आज वो बड़े ब्रांड्स नहीं बन पाए हैं। तो बहुत सारे देश फोकस करते हैं प्रॉफिट पर नहीं, वो किस पर फोकस करते हैं, वो फोकस करते हैं एक ऐसी marketing होनी चाहिए जिसके द्वारा हम कस्टमर की सेटिस्फेक्शन को पूरा करें, यानी कि कस्टमर को पूरा सेटिस्फाई करें। तो जाहिर सी बात है आप चमकेंगे ही चमकेंगे, आप ही नंबर वन होंगे। जब कस्टमर सेटिस्फाई रहेगा तो वो आपको टॉप पर बिठा देगा, ठीक है। तो धीरे धीरे आपकी इमेज जो है वो डाउन नहीं होगी। लेकिन जो बिजनेस उल्टा करते हैं, यानी कि अपने प्रॉफिट को ज़्यादा देखते हैं, तो वो नेगेटिव marketing में चले जाते हैं और फिर क्या होता है, उनकी इमेज जो है वो डाउन हो जाती है कस्टमर की आंखों में। अब देखिए marketing को कई सारे लोग क्या करते हैं, marketing को कंपेयर करते हैं सेलिंग से। जी हाँ, सेलिंग नहीं है marketing, marketing अलग है, सेलिंग अलग है। सेलिंग जो है marketing का एक पार्ट है, marketing एक बहुत विस्तृत रूप है, बहुत बड़ा है, बट सेलिंग उसका एक पार्ट है, ठीक है। सेलिंग का मतलब होता है सिर्फ प्रोडक्ट को सेल करना, कस्टमर तक पहुंचाना। लेकिन अभी मैंने बताया marketing पूरा वो प्रोसेस है जहां से प्रोडक्ट डिज़ाइनिंग से लेकर कस्टमर तक पहुंचने तक और उसके बाद भी marketing जो है वो चलती चली रहती है। जैसे कि आज आप देख रहे हैं कितने सारे कॉल सेंटर्स हैं जो कि अपने कस्टमर जो कि अपने कस्टमर को सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड करते हैं। यानी कि अगर उनको कोई भी परेशानी आ रही है प्रोडक्ट और सर्विसेज में तो आप फ़ोन कर कर पूछ सकते हैं, वो आपकी पूरी सहायता करेंगे, है ना। तो सारी वो अब बिफोर अगर देखा जाए तो एक्टिविटीज़ कौन सी होती है, जैसे कि आइडेंटिफाइंग कस्टमर नीड्स, यानी कि कस्टमर की नीड को पहचानना कि कस्टमर क्या चाहता है, कस्टमर को किस टाइप का प्रोडक्ट चाहिए, किस टाइप को सर्विसेज चाहिए, किस प्राइस में चाहिए। तो ये सारी बातें जानना, देखना, ये जो है वहीं से marketing का शुरुआत हो जाती है। Designing of product, information gathering, market की इंफॉर्मेशन लेना, तो ये सारी की सारी जो हैं वहीं से marketing की एक्टिविटीज़ जो हैं वो स्टार्ट हो जाती है। और कहाँ तक चलती हैं, एंड कहाँ तक होता है उसका, आफ्टर एंड, क्योंकि एंड तो होता ही नहीं है, तो आफ्टर सेल सर्विस भी इसमें इंक्लूड है। कस्टमर रिलेशन, कस्टमर के साथ इस टाइप के बॉन्ड बनाना, इस टाइप के रिलेशन बनाना, सो that customer सिर्फ एक बार आकर ना रह जाए आपकी शॉप पर, कस्टमर जो है बार बार आपकी शॉप पर आता रहे, यानी कि एक ऐसा रिलेशन बन जाए जो कि कभी टूटे ना, यानी कि वो एक लगातार रेगुलरली आपकी शॉप पे, आपके बिजनेस में, आपके प्रोडक्ट को ख़रीदता रहे, विजिट करता रहे, ठीक है। और अदर फॉलोअप जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं तो वो आफ्टर सेल सर्विसेज में ही आती हैं, यानी कि आफ्टर marketing हम उसको बोल सकते हैं, आफ्टर सेल marketing बोल सकते हैं हम उसको। तो ये पूरा marketing होता है, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि marketing किसे बोलते हैं, क्या होती है marketing. यदि फिर भी आपके कोई डाउट्स हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, हम पूरी कोशिश करेंगे आपकी सहायता करने की। और आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो मैं बता दूँ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके कोर्स से जुड़ी हुई हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ लेक्चर्स जो हैं वो आने वाले हैं। तो आप ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि आपसे मिस हो सकती हैं कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियोस, ठीक है। तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अब हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, हमारी वीडियो बनाने का एक खास मकसद है। हम उन बच्चों तक पहुंचना चाहते हैं जो ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर कोचिंग सेंटर, ट्यूशन सेंटर या फिर कॉलेजेस नहीं है, जिनके पेरेंट्स हैवी फीस अफोर्ड नहीं कर सकते, उन्हें कोचिंग सेंटर्स में नहीं भेज सकते। फ्रेंड्स, आप भी हमारी इस मुहिम में सहायता कर सकते हैं इन वीडियोस को शेयर करके। फ्रेंड्स, याद रहे, आपका एक शेयर किसी बच्चे की ज़िंदगी बदल सकता है, तो इन वीडियोस को व्हाट्सएप और Facebook के जरिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सारी ज़रूरी वीडियोस आप तक ऐसे ही पहुंचती रहे। फ्रेंड्स, अगर आप किसी खास तरीके की इंफॉर्मेशन हमसे चाहते हैं या अगर आप कोई सजेशन हमें देना चाहते हैं या अगर आप चाहते हैं कि किसी खास टॉपिक पर हम वीडियोस बनाएं तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप किसी टॉपिक से रिलेटेड notes चाहते हैं, प्रीवियस पेपर चाहते हैं, टेन ईयर चाहते हैं या फिर अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए तो आप हमारे Facebook पेज पर जाकर या फिर हमारी वेबसाइट पर जाकर सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सारी जानकारी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सारे लिंक्स की जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से जाकर आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। All the best for your exams.